आज की ये रेसिपी पर्सनली मुझे बहुती पसंद है तो मुझे लगा मैं क्यों ना आपके साथ सेर करूँ चटपट बनने वाली और बहुती स्वाधिस्ट तुझ सुरू करते हैं चलो आज की ये रेसिपी सबसे पहले एक बरतन में दो घंटे के लिए चावल भिगो के रख दे उसमें गाजर और पीस डाल के रख दे उसके पाद उसको गेस पर उबलने के लिए रख दे अब देख सकते हैं हमारा चावल रेडी हो गया है अब हम चलते हैं कड़ाई की तरफ दू चमत तेल गरम करने के लिए रख दीजिए अब हम इसमें डालेंगे खड़े मसाले पत्तर का फूल पड़ी लाई ची छोटी लाई ची लाल मिर्ची तेज पत्ता दाल चीनी और स्टार फूल अब हम डालेंगे साह जीरा हिंग पाउडर प्यास कड़ी पित्ता हरी मेच तोनली मेच किया हुआ लसन अद्रक का पेस्ट अद्रक और गार्लिक दोनु ही फ्रेस डालें बिर्यानी मसाला अब डाली बारिक कटी हुई सिम्ला मिर्च तन्य जीरा पाउडर लाल मिर्च पाउडर बारिक कट हुआ टमाटर स्वाद्य नुशार नमक अब डाले उबले हुए सबजिया और चावल और अच्छे से मिक्स कर ले अब देख सकते हुए दस मिन्ट में अपनी बिर्यानी तयार हो गई और उसका लुप तुठाए